प्रश्न है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा की गई थी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना। अगला प्रश्न है, कोटा राज्य में जनजागृति का श्रेय किसे दिया जाता है? तो पंडित नैनूराम शर्मा को दिया जाता है कोटा राज्य में जनजागृति का श्रेय। अगला प्रश्न है, जयपुर प्रजामंडल की स्थापना सन 1931 ईस्वी में प्रथमतः किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो ये कपूरचंद पाटनी की अध्यक्षता में की गई थी जयपुर प्रजामंडल की स्थापना। अगला प्रश्न है, तोथी पोथी पुस्तक संबंधित है? तो ये बीकानेर प्रजामंडल से संबंधित है तोथी पोथी पुस्तक। अगला प्रश्न है, मारवाड़ हितकारिणी सभा को पुनर्जीवित किया गया था? तो सन 1921 ईस्वी में पुनर्जीवित किया गया था मारवाड़ हितकारिणी सभा को। अगला प्रश्न है, मारवाड़ की अवस्था के लेखक है? तो जयनारायण व्यास है, जिन्होंने मारवाड़ की अवस्था नामक पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न है, भरतपुर में महिला सत्याग्रहियों का नेतृत्व किसने किया था? तो ये सरस्वती बोहरा ने किया था महिला सत्याग्रहियों का नेतृत्व। अगला प्रश्न है, एकलिंग जी के मंदिर में दक्षिणी द्वार की प्रशस्ति किसके समय उत्कीर्ण की गई थी? तो महाराणा रणमल के समय की गई थी एकलिंग मंदिर के दक्षिण द्वार पर प्रशस्ति की स्थापना। अगला प्रश्न है, बप्पा रावल को विप्रवंशीय किस प्रशस्ति में बताया गया है? तो ये कुंभलगढ़ प्रशस्ति में बताया गया है बप्पा रावल को विप्रवंशीय। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जाम्भोजी द्वारा प्रतिपादित उनतीस नियमों का पालन करने वाले अनुयायी क्या कहलाते हैं? तो इन अनुयायियों को विश्नोई कहते हैं, जो कि उनतीस नियमों का पालन करते हैं, जो कि संत जाम्भोजी के द्वारा दिए गए हैं। तो 20 प्लस नौ इस प्रकार से इसे विश्नोई कहा जाता है। अगला प्रश्न है, गुहिल वंश के बप्पा से लेकर कुंभा तक की विस्तृत वंशावली एवं उनकी उपलब्धियों का वर्णन कहाँ मिलता है? तो इनका वर्णन कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में मिलता है, बप्पा से लेकर कुंभा तक की वंशावली और उनकी उपलब्धियों का वर्णन। अगला प्रश्न है, रणकपुर प्रशस्ति के सूत्रधार कौन थे? तो देपाक थे, जो कि रणकपुर प्रशस्ति के सूत्रधार थे। अगला प्रश्न है, किस प्रशस्ति में बप्पा रावल और कालभोज को अलग अलग व्यक्ति बताया गया है? तो ये रणकपुर प्रशस्ति में बताया गया है बप्पा और कालभोज को अलग अलग व्यक्ति। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के जैन कीर्तिस्तंभ में उत्कीर्ण तीन अभिलेखों का स्थापना करता कौन था? तो जीजा शाह था, जिसने चित्तौड़गढ़ दुर्ग के जैन कीर्ति स्तंभ का उत्कीर्ण करवाया था। अगला प्रश्न है, बिजोलिया शिलालेख की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो जैन श्रावक लोलक के द्वारा की गई थी बिजोलिया शिलालेख की स्थापना। अगला प्रश्न है, किस लेख में परमारों की उत्पत्ति ऋषि वशिष्ठ के आबू यज्ञ से बताई गई है? तो ये किराड़ू के लेख में बताई गई है, जो परमारों की उत्पत्ति है ऋषि वशिष्ठ के आबू यज्ञ से। अगला प्रश्न है, किस लेख में ये बताया गया है कि चौहान सूर्यवंशी थे? तो ये हरिकेली नाटक में बताया गया है कि चौहान सूर्यवंशी थे। अगला प्रश्न है, कर्नल जेम्स टॉड द्वारा समुद्र में फेंका गया शिलालेख कौन सा था? तो ये मानमोरी शिलालेख था, जो कि इंग्लैंड जाते समय कर्नल जेम्स टॉड ने समुद्र में फेंक दिया था। अगला प्रश्न है, 1936 ईस्वी में कृष्णा दिवस मनाया गया था, तो ये आपके जोधपुर में मनाया गया था कृष्णा दिवस 1936 में। अगला प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य किसे कहा है? तो ये जैसलमेर शहर को कहा है विश्व का आठवां आश्चर्य। अगला प्रश्न है, राजस्थान में दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते थे, तो ये गुरु के द्वारा मार्गदर्शन को आवश्यक समझते थे मोक्ष प्राप्ति के लिए। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किस प्रजामंडल की स्थापना हुई थी? तो सबसे पहले जयपुर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये कोलकाता में की गई थी बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना। अगला प्रश्न है, जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? तो सन 1931 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, भगवती देवी का संबंध किस प्रजामंडल से है? तो मेवाड़ प्रजामंडल से संबंध है भगवती देवी का। अगला प्रश्न है, त्याग भूमि के संपादक कौन थे? तो ये हरिभाऊ उपाध्याय थे, जो कि त्याग भूमि समाचार पत्र के संपादक थे।
अगला प्रश्न है, कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य, मकबूल आलम किस राज्य प्रजामंडल से संबंधित थे? तो ये सभी झालावाड़ राज्य प्रजामंडल से संबंधित थे। कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य और मकबूल आलम। पंडित नैनूराम शर्मा निम्न में से किस रियासत के प्रजामंडल से संबंधित थे? तो ये कोटा रियासत के प्रजामंडल से संबंधित थे पंडित नैनूराम शर्मा। अगला प्रश्न है, मेवाड़ पुकार है, तो ये मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार किया गया एक मांग पत्र था जो कि महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया था। इसे मेवाड़ पुकार नाम दिया गया है। अगला प्रश्न है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो ये माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा की गई थी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना। अगला प्रश्न है, निम्न में से डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? तो ये भोगीलाल पांड्या थे, जो कि डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में मुडियार की ख्यात में किसका वर्णन है? तो इसमें मारवाड़ के राठौड़ शासकों का वर्णन किया गया है मुडियार की ख्यात में। अगला प्रश्न है, निम्न में से वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो ये अर्जुन लाल सेठी ने की थी वर्धमान विद्यालय की स्थापना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित नहीं था? तो ये मोहनलाल जालोरी महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित नहीं था। इसके अलावा रामकरण, ठाकुर केसरी सिंह बारटे और सोमदत्त लहरी, ये तीनों ही महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, राजस्थान का प्राचीनतम शिलालेख कौन सा है? तो ये बड़ली का शिलालेख है, जो कि प्राचीनतम शिलालेख है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जो सबसे प्राचीनतम सिक्के प्राप्त हुए वे क्या कहलाते हैं? तो इन्हें आहत मुद्रा के नाम से जानते हैं प्राचीनतम सिक्कों को। अगला प्रश्न है, राज प्रशस्ति के लेखक का क्या नाम है? तो ये रणछोड़ भट्ट है राज प्रशस्ति के लेखक का नाम है। अगला प्रश्न है, मुडियार की ख्यात में किसका वर्णन है? तो इसमें मारवाड़ के राठौड़ शासकों का वर्णन किया गया है मुडियार की ख्यात में। अगला प्रश्न है, महाराणा कुंभा की विजयों और विरुद्धों की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो ये रणकपुर प्रशस्ति से मिलती है कुंभा की विजयों और विरुद्धों की जानकारी। अगला प्रश्न है, किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्र ब्राह्मण कहा गया है? तो ये बिजोलिया शिलालेख में कहा गया है, जिसमें चौहानों का गोत्र ब्राह्मण बताया गया है। अगला प्रश्न है, जिस शिलालेख में शासकों की यशोगाथा होती है उसे कहते हैं, तो उसे प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है, जिसमें शासकों की यशोगाथा होती है। अगला प्रश्न है, वंश भास्कर में किस राज्य का इतिहास वर्णित है? तो इसमें बूंदी राज्य का इतिहास वर्णित है वंश भास्कर ग्रंथ में, जो कि बूंदी का जो राजा था उसके द्वारा लिखवाया गया था।